तो आज हम आपके लिए जो HVAC से रिलेटेड वीडियो लेके आए हैं, ये आपके सामने एक डेसिबल मीटर है। इसको एसएलएम भी बोलते हैं, यानी कि साउंड लेवल मीटर। इसका हम इसको किस तरीके से किसी भी जगह पे आप साउंड के लेवल को मेयर कर सकते हैं, ये प्रॉपर डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। उसके अलावा इसके जो ऑप्शंस हैं, इसके जो बटन्स हैं, इनकी इनका क्या मकसद है और इसकी जो डिस्प्ले के ऊपर रीडिंग्स आएगी उसको आपने प्रॉपरली किस तरीके से रीड करना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसका तरीका बता दूं, इसको किसी भी जगह पे साउंड चेक करने का तरीका क्या है कि आपने, अब जैसे मैं इस रूम में बैठा हुआ हूं तो मैं इसको इसको मैं जो बात कर रहा हूं, मैं इसको साउंड लेवल की मदद से चेक करना चाहता हूं कि मैं कितने लाउडली बात कर रहा हूं। तो आपने इसको ये नहीं करना कि आपने इसको बिल्कुल अपने फेस के पास कर लेना है या आपने अपने लिप्स के पास कर लेना है या आपने इसको बिल्कुल अपने पास नहीं करना, क्योंकि आपने ये जो इर्द गिर्द है एटमॉस्फेरिक है वहां पे आपने, क्योंकि ये मेरा रूम है, तरीका यही होता है कि भाई आपने इसको अगर किसी जगह पे सेंस करनी है डीबीए साउंड लेवल, तो आपने इसको बिल्कुल किसी उस सरफेस के पास नहीं रखना जहां पे आपने इसको साउंड को चेक करना है, बल्कि आप उसके थोड़ा सा दूर रह के आप जहां पे आपको फील है और शोर है वहां पे आप इसको रख के इसकी रीडिंग ले सकते हैं। दोस्तों ये आप देख रहे हैं इसके साथ एक साउंड के ऊपर फोम है, ये बेसिकली इसकी जो प्योरिफिकेशन करता है साउंड की एक्यूरेट रीडिंग के लिए आप इसके ऊपर ये फोम लगा सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली रीडिंग लेना मकसूद है, जो जो आपकी इस फोम से फिल्टर होके नॉइस जाएगी वो बिल्कुल एक्यूरेट उसकी रीडिंग देगा। दोस्तों ये आपके सामने इसकी शेप आप देख लें पहले, सबसे पहले तो ये आप देख रहे हैं इसके बैक साइड के ऊपर ये आप देख रहे हैं यहाँ पे इसके बैटरी के सेल हैं, जो आप यहाँ से इसके स्क्रू को खोल के आप इसकी बैटरी और सेल इसके चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे सिक्स वोल्ट की आप देख रहे हैं डीसी इनपुट है और यहाँ पे इसकी डीसी आउट है और ये एसी आउट है, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर कुछ, सबसे पहले तो ऊपर स्मार्ट सेंसर इस कंपनी का नाम लिखा हुआ है, फिर डिजिटल साउंड लेवल मीटर लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद इसकी रेंज, अब ये रेंज जो है ये क्या रेंज है कि भाई ये जो वॉइस रिकॉर्ड करेगा ना, ये 30 डीबीए से लेके 130 डीबीए तक ये वॉइस को रिकॉर्ड करेगा। इससे थर्टी डीबीए से कम की वॉइस को ये रिकॉर्ड नहीं करेगा और 130 डीबीए से अप की साउंड को ये रिकॉर्ड नहीं करेगा। ठीक है, नॉर्मल यही रीडिंग्स होती हैं ज्यादातर मीटर्स में। उसके बाद इसकी डाउन साइड पे आप देखेंगे ये इसका डिस्प्ले है, यहाँ पे इसकी सारी रीडिंग्स, यहाँ पे इसके सारे ऑप्शन वगैरह जब मैं इसको ऑन करूंगा वो आपके सामने आ जाएंगे। पहले ये आपके इसके ऊपर जो कुछ पुश बटन है मैं इनको दबा देता हूँ। ये आप देखें ये बेसिकली इसके पावर ऑन ऑफ का बटन है। ठीक है, पावर ऑन ऑफ यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा डिस्प्ले के ऊपर, जो हम वॉइस रिकॉर्ड करना शुरू कर देगा, रीडिंग देना शुरू कर देगा। उसके साथ मैक्सिमम, अब ये मैक्सिमम का बटन क्या है कि जैसे मैं बात कर रहा हूं, मेरी बात के दौरान जब मैं सबसे ज्यादा लाउडली बोलूंगा, सबसे ज्यादा ऊंची आवाज में मैं अगर कोई लफ्ज बोलता हूं या कोई चीज बोलूंगा जहां पे मेरी वॉइस सबसे अप होगी, तो अगर मैंने मैक्सिमम को प्रेस किया होगा तो वो उस वॉइस को होल्ड कर लेगा कि मैं सबसे ज्यादा कितनी ऊंची आवाज में बात की है, ये उसको होल्ड कर लेगा। उसके बाद ये इसके नीचे लेवल्स हैं। अब ये लेवल्स क्या हैं, ये बेसिकली यही रीडिंग की आपको सेटिंग है कि आप इसके लेवल से इसकी रीडिंग, मिसाल के तौर पे मैं कहता हूं नहीं यार मैं थर्टी डीबीए से लेके वन थर्टी डीबीए तक मैं साउंड रिकॉर्ड नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूं थर्टी डीबीए से लेके वन ट्वेंटी डीबीए तक मैं साउंड रिकॉर्ड करूं, तो मैं इसके लेवल से यहां से इसको डाउन कर दूंगा इसकी रीडिंग को, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। उसके बाद है ए एंड सी। अब ए से क्या मुराद है, सी से क्या मुराद है, इसको समझने के लिए पहले मैं आपको बता दूं कि जहां पे हम रीडिंग लेंगे ना डिस्प्ले के ऊपर, जो रीडिंग आएगी ना उसके साथ या तो फिर ए आएगा या फिर सी लिखा आएगा एक छोटा सा। अब इसका ए से क्या मुराद है, ए से मुराद है कि एक जनरल वॉइस है, जैसे मैं एक बात कर रहा हूं नॉर्मल वॉइस है और उसकी थिकनेस भी नहीं है, लेकिन एक नॉर्मल वॉइस से हट के एक साउंड होगा जो जिसकी जिसका एक वेट होता है, वेटनेस कह लें, थिकनेस कह लें, जिसको हम कहते हैं कि भारी भरकम आवाज, तो उसके साथ ये सी का ऑप्शन आ जाएगा। ये इस सेंसर की क्वालिटी है कि ये भी आपको बताएगा कि आप यहाँ पे नॉर्मल वॉइस को रीड कर रहे हैं या आप एक नॉर्मल वॉइस से हट के कोई भारी भरकम आवाज को रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसके बाद है फास्ट एंड स्लो। अब यहां अगर आप फास्ट पे रखेंगे तो ये फास्ट का ऑप्शन यही है कि ये रीडिंग को फौरन से, जैसे ही आप बात कर रहे हैं नॉर्मल, उसको फौरन से डिस्प्ले के ऊपर डिस्प्ले कर देगा, यानी कि आपको दिखा देगा। लेकिन स्लो क्या है, स्लो वो एक दो सेकंड के बाद, यानी कि एक आधे सेकंड के बाद वो आपको डिस्प्ले के ऊपर शो करेगा, यानी कि स्लोली रीडिंग आपको शो करेगा। ठीक है, अब हम इसको ऑन कर लेते हैं और आपको इसकी सेटिंग आपको डिस्प्ले के ऊपर भी दिखा देते हैं। तो ये आप देख रहे हैं हमने इसके ऊपर ऑन किया सबसे पहले। अब ये जो मैं बात कर रहा हूं, मैंने रीडिंग, ये आप देख रहे हैं जो इसके लेवल है वो भी थर्टी डीबीए से लेके वन थर्टी डीबीए तक है। अगर मैं कहता हूं कि नहीं मेरी वॉइस है जो वो नाइंटी से अब जा ही नहीं रही, तो मैं इसको कम कर लेता हूं। तो ये आप देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं फिफ्टी से लेके 50 से लेके 100 तक। और ये आप ऊपर देख रहे हैं यहाँ पे लिखा आ रहा है अंडर। अंडर से क्या मुराद है, ये आप देख रहे हैं ऊपर लिखा आ रहा है अंडर। अंडर से मुराद है कि मैं जो वॉइस कर रहा हूं वो 60 से लेके 110 के अंडर है। जैसे ही अंडर आती है तो वो उसके ऊपर अंडर आ जाता है, लेकिन रेंज ओवर का आता है तो फिर मैं आपको दिखा देता हूं। ये आप देख, इसको मैं मजीद कम करता जाता हूं तो फिर मैं जब बात करूंगा, ये आप देख रहे हैं अब ये 30 आ गया। अब मैं इसको कम करता हूं, ये 80 आ गया। अब मैं 80 को करूंगा तो ये ओवर का ऑप्शन आ गया, यानी कि मेरी वॉइस है, मैं इसको मैक्सिमम पे पहले सेलेक्ट कर लेता हूं। तो मैं जब बोलूंगा, ये आप देख रहे हैं मैक्सिमम जब ये 80 रखा हुआ है तो ये ओवर हो रहा है। जब मैं बोल रहा हूं तो ये ओवर का ऑप्शन दे रहा है कि भाई मेरी वॉइस है वो 80 से अप है, तो मैं इसको फिर बढ़ा देता हूं। तो ये आप देख रहे हैं इस तरीके से आप इसकी रेंज भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अब मैंने इसको मैक्सिमम पे होल्ड किया हुआ था, तो मैक्सिमम मैं जितनी लोडली वॉइस से बोला हूं वो मेरी सबसे लोडली वॉइस थी, वो 91.3 डीबीए। और एक साथ में ये आप देख रहे हैं एक स्मॉल सा लिखा आ रहा है ए। ए से मुराद के नॉर्मल वॉइस है, जाहिर सी बात है मैं एक नॉर्मल वॉइस से ही बात कर रहा हूं, मेरी वॉइस है वो इतनी हैवी भारी, भारी भरकम नहीं है, इस वजह से उसने लिख दिया है ए। तो डीबीए का मतलब है decibel meter. Decibel meter basically आपके साउंड की इकाई है। उसके बाद मैं आ जाता हूं फास्ट। अब ये फास्ट रीडिंग शो कर रहा है, मैक्सिमम मैं हटा देता हूं। तो ये आप देख रहे हैं ये फौरन से जैसे मैं बात अप डाउन करी जा रही है, ये आपके सामने ये ग्राफ की सूरत में भी आपको ऊपर से ये मैं बात कर रहा हूं तो ये अप जाएगा ग्राफ, तो ये फास्ट है। अब मैं इसको कर लेता हूं स्लो, तो ये आप देख रहे हैं अब ये स्लो पे हो गया है, तो ये जो ग्राफ है ये भी इतना नॉर्मल आपकी स्पीड से मूव नहीं कर रहा, बिल्कुल स्लोली कर रहा है बनिस्बत फास्ट के। फास्ट आपके सामने, अभी मैं इसको दोबारा, ये आप देखो स्लो है, तो मैं भी इसको दोबारा फास्ट पे करता हूं तो आपके सामने ये मैंने इसको फास्ट पे कर दिया है। तो ये आप देख रहे हैं ग्राफ में भी और नीचे रीडिंग्स में भी ये बहुत स्पीड से इसने शो कर दिया है। तो ये बेसिकली इसकी सिंपल सी डाया-, सॉरी डायग्राम कह रहा हूं, इसकी डिजाइनिंग थी, इसके पैरामीटर्स जो इसके अंदर आ रहे हैं वो तमाम चीजें मैंने आपको बता दी हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए।